भारतीय ऑटोमोबाइल मार्केट का सबसे कम पूछा जाने वाला सेगमेंट है sedan सेगमेंट। हालांकि अभी हाल ही में जो अपडेट किए गए हैं, जैसे डिज़ायर में सीएनजी को इंट्रोड्यूस किया गया, नई स्लाविया को लॉन्च किया गया, honda city में हाइब्रिड इंजन है, तो यहाँ पर अपडेट तो किए जा रहे हैं, लेकिन प्राइस सेगमेंट काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि आठ से लेके पंद्रह लाख रुपए के बजट में आपको एसयूवीज मिल जाती हैं। सब फोर मीटर हो या मिड साइज एसयूवीज काफ़ी सारी अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर sedan सेगमेंट कोई क्यों ले, इसको साबित करने के लिए स्लाविया और वर्टस जैसी गाड़ियों को लॉन्च किया गया है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं top ten best selling sedans के बारे में, जो मई के महीने में पूरे भारत के अंदर सबसे ज़्यादा बिकी हैं। शुरुआत करते हैं इस वीडियो की टेन पोजीशन पर आने वाली स्कोडा की ऑक्टाविया के साथ, जिसके चौहत्तर यूनिट्स बिके हैं मई 2022 में। स्कोडा की ऑक्टाविया एक प्रीमियम सेगमेंट में आने वाली sedan है। स्कोडा ऑक्टाविया में अभी कुछ महीने पहले ही काफ़ी बड़े अपडेट्स किए गए और इसको लॉन्च किया गया। केवल दो ही वेरिएंट आते हैं इसके, स्टाइल 2.0 और एल के। यहाँ पर इसकी करंट एक्स शोरूम प्राइस छब्बीस लाख चौरासी हज़ार रुपये से शुरू होकर के उनतीस लाख चौरासी हज़ार रुपये तक जाती है। नाइन पोजीशन पर स्कोडा की सुपर्ब, ये भी लग्जरी सेगमेंट में आने वाली sedan है। हालांकि इसमें अभी तक अपडेट नहीं दिए गए हैं, हो सकता है आने वाले समय में इसमें अपडेट आपको देखने को मिल जाए। एक सौ बावन यूनिट्स बिकी हैं इसकी। करंट एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो बत्तीस लाख पिचासी हज़ार रुपये से शुरू होती है और पैंतीस लाख पिचासी हज़ार रुपये तक जाती है। एट पोजीशन पर आई है maruti suzuki सियाज, जिसकी पाँच सौ छियासी यूनिट्स बिकी हैं। maruti suzuki सियाज काफ़ी समय से ऐसे ही लुक में आ रही है और ऐसे ही बिक रही है, कोई बड़े अपडेट इसको भी नहीं दिए गए हैं। हालांकि maruti suzuki अभी बीते महीनों में बैक टू बैक अपनी गाड़ियों में अपडेट देता आ रहा है। अभी तक तो हैचबैक्स में अपडेट दिए हैं और अब बारी है एसयूवीज की। maruti suzuki सियाज की एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो आठ लाख अठहत्तर हज़ार रुपये से शुरू होती है और ग्यारह लाख छिहत्तर हज़ार रुपये तक जाती है। काफ़ी अफोर्डेबल प्राइसेस पर ये sedan आती है, जिसकी रोड प्रेजेंस काफ़ी बेहतर है। सेवन पोजीशन पर hyundai की verna। hyundai अपनी गाड़ियों में बैक टू बैक अपडेट देता रहता है, verna को भी टाइम टू टाइम अपडेट मिलते रहे हैं और आने वाले साल में भी इसको अपडेट दिया जाएगा। साल 2023 में इसका अपडेटेड वर्जन लॉन्च किया जाएगा। करंट जनरेशन verna की एक हज़ार चार सौ अट्ठासी यूनिट्स बिकी हैं मई 2022 में। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो अभी शुरू होती है इसकी नौ लाख चालीस हज़ार रुपये से और पंद्रह लाख चवालीस हज़ार रुपये तक जाती है। सिक्स पोजीशन पर आई है स्कोडा की स्लाविया। स्कोडा स्लाविया के दो हज़ार चार सौ छियासठ यूनिट्स बिके हैं मई 2022 में। जब से ये लॉन्च हुई है तब से दो हज़ार, पच्चीस सौ, तीन हज़ार तक के यूनिट्स भी ये बेच ले रही है और इसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा बनी हुई है। हालांकि सेमीकंडक्टर चिप शॉर्टेज के चलते जो डिमांड है उसको फुलफिल किया जाना अभी थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। करंट एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो दस लाख निन्यानवे हज़ार रुपये से शुरू होकर के अट्ठारह लाख उनतालीस हज़ार रुपये तक जाती है, यानी कि इसका टॉप मॉडल सेगमेंट में अभी सबसे ज़्यादा महंगा है। फिफ्थ पोजीशन पर hyundai की aura, एक कॉम्पैक्ट sedan है जिसकी मई के महीने में तीन हज़ार 311 यूनिट्स बिके हैं। एक्स प्राइस की बात करें तो छह लाख नौ हज़ार रुपए से शुरू होकर के नौ लाख पचास हज़ार रुपए तक जाती है। फोर्थ पोजीशन पर होंडा की सिटी। honda city के तीन हज़ार छह सौ अट्ठाईस यूनिट्स बिके हैं। करंट एक्स प्राइस की बात करें तो ग्यारह लाख अड़तालीस हज़ार रुपए से शुरू होकर के पंद्रह लाख तैंतालीस हज़ार रुपए तक जाती है। थर्ड पोजीशन पर होंडा amaze, जिसके तीन हज़ार सात सौ नौ यूनिट्स बिके हैं। होंडा amaze की करंट एक्स प्राइस शुरू होती है छह लाख अट्ठावन हज़ार रुपए से और ग्यारह लाख इकतालीस हज़ार रुपए तक जाती है और इसमें भी बड़े अपडेट दिए गए, फेसलिफ्ट वर्जन इसका आया, फ्रंट हेडलाइट्स में चेंजेस किए गए, फ्रंट ग्रिल चेंज की गई, कुछ फीचर्स अपडेट किए गए, लेकिन जो ऑल ओवर लुक है वो पुराना वाला ही है और जो पुराना वाला लुक है वो काफ़ी बेहतर है। सेकंड पोजीशन पर टाटा की tigor, जिसके तीन हज़ार नौ सौ पिछहत्तर यूनिट्स बिके हैं। टाटा tigor में भी हाल ही में सीएनजी वेरिएंट भी इंट्रोड्यूस कर दिया गया है और करंट एक्स प्राइस की बात करें तो पाँच लाख सत्तानवे हज़ार रुपये से शुरू होती है और आठ लाख सत्तावन हज़ार रुपये तक जाती है। जल्द ही हम आपके लिए वीडियो लेकर के आएंगे लीस्ट सेलिंग कार का और गाड़ियों पर चल रहे डिस्काउंट का। इससे पहले top twenty five best selling cars और टॉप सेलिंग हैचबैक का वीडियो भी बना दिया, साथ ही साथ टॉप ट्वेंटी एसयूवीज कौन सी है उसका वीडियो भी हमने आपके लिए बना दिया है। बात करते हैं नंबर वन पोजीशन पर आने वाली maruti suzuki dzire, जो कि हर बार ही नंबर वन पोजीशन पर आसानी से आ जाती है। ग्यारह हज़ार छह सौ तीन यूनिट्स बिकी हैं। वैसे तो इसके लुक में कोई बड़े अपडेट नहीं किए गए, लेकिन इसमें भी हाल ही में सीएनजी वेरिएंट भी इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। करंट एक्स प्राइस की बात करें तो छह लाख तेईस हज़ार रुपये से शुरू होकर के नौ लाख सत्रह हज़ार रुपये तक जाती है।